वीडियो शुरू करें उसके पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आजकल सिक्के बिकवाने के लिए फॉर्म चार्जेस, बैंक चार्जेस अथवा रजिस्ट्रेशन शुल्क के नाम पर ठगी की जा रही है। आप सावधान रहें। हमेशा याद रखें, सिक्के बेचने के लिए पैसे नहीं देना है और पूरी दुनिया में एक भी ओरिजिनल ओल्ड कॉइन बायर कंपनी नहीं है। सिक्के बिकवाने के नाम पर raj gyani, the currencypedia अथवा the currencypedia के एम्प्लॉय के नाम से कोई भी पैसों की डिमांड करता है तब आप तुरंत समझ जाइए कि वह फ्रॉड है। सही, सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप the currencypedia के सभी वीडियो देखें। आइए शुरू करते हैं।
सत श्री अकाल दोस्तों, आज हम आपकी सेवा में पेश कर रहे हैं बेंगलुरु कॉइन एग्जीबिशन का 8वां एपिसोड। हमें आशा है आपने इसके पहले के सभी एपिसोड देख लिए होंगे। हम उन सभी एपिसोड्स की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। यदि आप कोई एपिसोड देखने से वंचित रह गए हैं तो आप उस एपिसोड को लिंक पर जाकर क्लिक करें और देख लें। और यदि सभी देख लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, मेहरबानी। आइए अब इस वीडियो को भी देखते हैं। प्लीज़ आप कोशिश करके इस वीडियो को भी पूरा बगैर स्किप किए हुए अंत तक देखिए, ताकि हम आपको जो समझाना चाहते हैं वह आपको अच्छे से समझ में आए और आपको पता चले कि एग्जीबिशन में होता क्या है। आइए शुरू करते हैं।
आपसे मिलके बहुत खुशी हुआ है सर।
मुझे भी बहुत खुशी हो रहा है सर।
एक्चुअली मेरा ऐसा है सर, मैं बचपन से कॉइन कलेक्शन करता था, लेकिन उसको कैसे ढंग से करना है, कैसे उसको रखना है, वो कुछ पता नहीं था मेरे को।
जी हाँ,
वो डिफरेंट डिफरेंट coins कलेक्ट करके रखना ओनली था। ये पेंडेमिक के टाइम में मैं ऐसा ही देखता था, सब Fake videos आता था, तो माता वैष्णो देवी का है 2 लाख रुपए मिलेगा ऐसा।
हाँ
एक्चुअली मैं यूट्यूब में चेक किया, रियल कोई रियल बंदा मिलेगा क्या ऐसा, समवन can guide us, ऐसा वाला मिलेगा क्या करके।
जी हाँ,
मैं जब देखा आपका तो मेरे को सही लगा और ऐसा ऐसा देखते देखते गया।
पहले वीडियो में ही सही लग गया।
क्या है सर, एक्चुअली फर्स्ट वीडियो में बराबर लगा सर, एक्चुअली रियल लगा, वो it is a fact sir, जो बराबर लगा। मैं तो फॉलो करते करते गया सर, फिर बाद में 2-3 और लोग का भी फॉलो किया, लेकिन आपका जो वीडियो था ना सर, वो मेरे को बहुत पसंद आया। और बाद में मेरा कलेक्शन से मैं निकल के देखना स्टार्ट किया, जो ऐसा भी कुछ वैल्यूएबल coins रहता है करके। कुछ कुछ है सर, लेकिन उतना वैल्यूएबल coins भी नहीं है मेरे पास। तो मैं सोचा अभी जाने अनजाने में सर, एक्चुअली मैं जब छोटा था, मैं फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड में था, तब से कलेक्शन कर रहा था, लेकिन मेरे को उसका सही वैल्यू क्या है, ढंग से कैसा कलेक्ट करना पता नहीं। आपको वीडियो देखने के बाद मेरे को महसूस हुआ ऐसा एक्चुअली में इसमें कुछ वैल्यू है जो मैं किया है, और रियली मैं कुछ वैल्यूएबल थिंग्स है, I want to continue that one. So आप ही से मेरे को फोल्डर सब जो भी मैं लिया ना सर, आपने जो कैसा बोला था वो सब मिलके, और इधर जो एक कॉइन गैलरी है ना, falcon coin galery, उधर से मैं स्टार्टिंग किया।
ओके, उसके बाद में मैं सर्च करते गया और किधर किधर मिलता है ऐसा वाला क्या क्या चीज़ है, इसमें से मैं नोट प्रोटेक्ट कर सकता हूँ। फिलहाल तो मेरे पास कलेक्शन रखा है, लेकिन मेरे को अभी उसको भेजने का मन कुछ भी नहीं है sir. Just I am a collector, I don't want to sell anything, whatever is there I want to add more collection to my this one
बहुत अच्छी बात है। आपको falcon coins gallery से कोई भी शिकायत हो, सच्ची शिकायत होना चाहिए, हम कोशिश करेंगे वो शिकायत किसी और को ना हो।
sir. Actually मैं
रेट ज़्यादा है इसको छोड़ के,
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं सर, ठीक है सर।
रेट ज़्यादा है वो हम बोलते हैं, दावे के साथ बोलते हैं कि फाल्कन coins का रेट ज़्यादा है।
सर
जैसे साईनाथ रेड्डप्पा जी की बुक में कोई भी प्राइस दी गई है तो नॉर्मली एक 5 रुपये का जो 2022 का सिक्का है या 2020 का या 2018 का, अभी मार्केट में आपको 5 रुपये वाला 5 रुपये में ही मिलेगा।
हाँ
लेकिन जब आप उनकी किसी भी शॉप पे लेने जाएंगे तो 5 वाला 5 में तो नहीं देगा, वो कम से कम 10, 20, 30 रुपये लेगा।
हाँ, नहीं दे, हाँ
यदि वो 30 रुपये में एक 5 रुपये का सिक्का दे रहा है, वो 5 रुपये में लाया, ठीक है, 100 सिक्के लाया 500 रुपये में, लेकिन बेच रहा है 30 रुपये का एक। आप दुकानदार की हैसियत से मैं बता रहा हूँ, मैं दुकानदार हूँ, आप कस्टमर हैं, तो या आप दुकानदार हैं, मैं कस्टमर हूँ।
हाँ हाँ, समझ में आया।
आप एक 5 रुपये का पैकेट 500 रुपये में बैंक से लेके आए, आपने 500 रुपये 2017 में लगा दिए। अब वो आपसे महीने में 2 जने कोई सिक्का लेने आए कि 2017 का सिक्का है, सबसे पहले तो आपके पास वो होना चाहिए, इसलिए आप स्टॉक मेंटेन करोगे। दूसरी बात, वो सिक्का रखा कहाँ है उसके लिए आप जगह बनाओगे।
हाँ,
अगर इतने बड़े शोरूम का रेंट हो तो उस इंच का, पर इंच का रेंट अगर माने 5 रुपये महीना तो किराया माने उसका,
yeah this area is very costly.
5 रुपये महीना उस चीज़ को रखने का किराया 5 रुपये महीना अपन माने। उसके बाद उसका जो बॉक्स है, उसके बाद उसको रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए स्टाफ की सैलरी 10,000, 5,000, 8,000 जो भी है, उसके बाद उनका खर्चा, और उसके बाद में कुछ सिक्के चोरी भी होंगे, चाहे आप कितनी भी करो कुछ भी करो।
ठीक है।
उसके बाद में क्या होगा कि वो आपको जो चीज़ चाहिए वो ला के दे रहा है 1 मिनट में ना। आपके घर में सुई अगर है, लेकिन जब आपको ज़रूरत पड़ी, आपके मम्मी पापा भाई बहन वो सब लग जाए, सुई कहाँ रखी है, नहीं मिल रही है, सुई से काम रुक गया ना, मिली नहीं, पता ही नहीं है रखी कहाँ है, तो वो सारी चीज़ें माइंड में रखना, उसका चार्ज है। और जब वो 30 रुपये में दे रहा है तो 25 रुपये कमा रहा है वो, लेकिन जो इतनी सारी चीज़ें कर रहे हैं ना, वो 25 रुपये से ज़्यादा की पड़ती है। 30 रुपये में फिर भी क्यों दे रहा है? क्योंकि इससे ज़्यादा देगा तो बिकेगा नहीं। एक्चुअल कास्ट मेरी नज़र में एक 5 रुपये वाले सिक्के की 100 रुपये होती है एक दुकानदार के पास। आप बिल्कुल गहराई से जाना, जैसे हम एक निवाला खा लेते हैं, रोटी का जाते हैं होटल में ऑर्डर करते हैं, 100 रुपये, 200 रुपये, 500 रुपये, अरे 500 रुपये दिए, भरपेट खा ली, कटोरी पूरी लगा ली, ये रोटी वो रोटी खाई, जितना खाया बाकी बचा छोड़ दिया।
Yes sir, actually whatever you explain ना sir, I got in my mind. It is properly I got.
लेकिन आप सोचो कि जो रोटी का निवाला आपने खा के और छोड़ दिया, उस रोटी को बनने में और आपकी थाली तक आने में कितने लोगों की मेहनत थी। सबसे पहले वो बीज कहाँ से आया होगा ना, उसके बाद वो बीज किसी दुकानदार के पास पहुँचा होगा, उस दुकानदार ने वो बीज किसी कस्टमर को बेचा, किसान को बेचा, वो बीज या तो किसी मजदूर ने गाड़ी में लोड किया या वो किसान अपनी गाड़ी पे लेके आया। उसके बाद वो बीज उसके घर पहुंचा, घर पे या तो उसने या उसकी घरवाली ने या उसके साथ उसके वर्करों ने उसको ज़मीन में डाला। उसके बाद कितने दिनों तक उसकी देखभाल हुई, पानी डाला, सब चीज़ें हुई, खाद डाली।
देखभाल, गोबर डाला, पानी डाला,
उसके बाद पौधे आए, पौधे आने के बाद ध्यान किया यार इसमें फल लगेगा कि नहीं लगेगा, फिर वो फल लगा, फिर वो खुश हुआ, फिर उस फसल को काटने के लिए कितने लोग लगे, फिर उसको साफ़ करा, साफ़ करने के बाद में उसको पैकिंग करी, पैकिंग करने के बाद गोडाउन में गया, गोडाउन के बाद वो किसी दुकानदार ने ख़रीदा, होलसेलर ने ख़रीदा, या मंडी में गया, मंडी से किसी होलसेलर ने ख़रीदा, होलसेलर से रिटेलर ने ख़रीदा, रिटेलर से किसी चक्की वाले ने ख़रीदा या आपने ख़रीदा। उसके बाद उसकी पिसाई हुई, पिसाई होने के बाद वो आटा बना, आटा बनने के बाद आपके घर में आया या आपके होटल में आया, उसका आटा लगाया गया पानी डाल के, फिर उसकी रोटी बनाई गई। रोटी बनाने के लिए कोयला लगा, भट्टी लगी, गैस लगी, तवा लगा, बेलन लगा, चकला लगा, सारी चीज़ें लगी। इन सारे लोगों की, इन सारी चीज़ों की, इन सारी वस्तुओं की जो जो मेहनत लगी, उसके बाद जाके एक रोटी तैयार हुई। और ये पूरी चेन देखी जाए तो कम से कम 1000 चीज़ें हो गई, 1000 स्टेप हो गए एक रोटी को बनने में। लेकिन हमारे को क्या है कि उठाई बचाई फेंक दी।
same thing.
तो हर चीज़ के पीछे आपका सोचना सही है, लेकिन जब आप
नहीं sir, now I got your point. Why it is so important for him, because he also want to run his business, his family.
हाँ मैं आपसे बोल रहा हूँ कि मैं अभी आपसे 1985 एच मिंट मार्क का कॉइन कॉपर निकल का 1 करोड़ रुपए में लूँगा। 1 करोड़ में आप दे सकते हो क्या? अभी इतने सारे लोग खड़े हैं, सबके सिक्के निकाले जाएं तो कोई तो सन ऐसा होगा जो मिसिंग होगा कि मान लो किसी के पास 97 है, किसी के पास 98 है, 99 है, किसी के पास 2001 है, 2000 का ही नहीं। अब मुझे 2000 का चाहिए तभी मेरा सेट पूरा होता है। अगर मुझे 2000 का सिक्का मिल जाता है तो मैं आप सबके सिक्के 10-10 रुपये में ले लूँगा, 5 वाले 20-20 में ले लूँगा, क्योंकि मेरे को पूरा सेट मिल रहा है। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें होती है जब आप दुकानदार की तरफ जाके सोचोगे।
Yes, thank you sir, thank you for enlightening.
ठीक है, <laughs> समझ में आया? मैंने कोशिश की छोटी मोटी।
You have enlightened me. Thank you sir, thank you.
Thank you, thank you. मैं आपको समझा पाने में सफल रहा उसके लिए।
It was नहीं, yes sir, 100% sir, I have understood what you said. आपने बराबर से मेरे को समझाया सर, मेरे माइंड में बराबर से बैठा।
जी
एक्चुअली मैं गलत मान रहा, मेरा गलती था मेरा।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं।
जो जैसा आपने बोला दुकानदार के तरफ से देखना है, what is the effort of his. Okay, it is correct sir, I was actually wrong whatever I told.
अब नहीं नहीं, कोई बात नहीं। अब जैसे अंदर एग्जीबिशन लगी है, आप सिक्का बेचने जा रहे हो तो बोलेंगे 100 रुपये का खरीदेंगे, और जब वो बेच रहे हैं तो वो आपको 1000 रुपये का भी बोल सकते हैं। आप सोचो यार यहाँ तो लूट मार मची है, 900 रुपये ऊपर ले रहा है। लेकिन जो रिपब्लिक कॉइन का वजन होता है ना, आप वजन उठा के देखो, 500-500 किलो वजन लेके आता है एक बंदा, 500 किलो। कुछ बंदे फ्लाइट में आते हैं, उसमें से 200 kilo बिका कि 300 बिका कि 100 किलो बिका, वापस लेके जाएगा।
Actually, yesterday I come to know, sir, because last time I have met one person. He came to exhibition. उसको मैं वो lady है, but little bit aged. I called yesterday. She said it is very heavy. I cannot, because it is 500 kilometers away from Bangalore. She is in Gadag. Actually, I am my native is Hubli. It is near to Gadag. From there it will be around 300 to 500 kilometers. She said me that she cannot lift the weight of that coin, so only she is not coming and she has not put a stall this day, this year. Yesterday I came to know about that.
तो ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं।
Yes.
अब जैसे स्टॉल है तो स्टॉल फ्री में मिला क्या?
Yes.
किराया लिया ना उसका, कहीं 10,000 लगता है, कहीं 20,000, कहीं 30,000 रुपये लगता है। 3 दिन में 30,000 रुपये किराया, 50,000 रुपये आने जाने का खर्चा, फिर खुद का परिवार पालना।
I think actually I want to meet you today. It is God grace. Actually, I met you in the entrance itself. Really, I am thinking because see now I am coming from my duty. Actually, I work for Namma Metro, Metro Rail, and I had come from there.
okay,
I had come from there. Actually, I was thinking I want to meet you, and I was praying God also. Like if I meet, it will be okay. Because I saw in other exhibition, I will be very busy. Maybe <laughs> it was God grace only. <laughs> You are a little bit free, and I met you, sir. It is very nice.
तो ये सब चीज़ें होती है कि आपकी ख्वाहिश कितनी गहरी है। सर का कहना था कि वो मुझसे मिलना चाहते थे और भगवान से प्रे कर रहे थे कि काश मैं मिल जाऊं। तो ऐसा मैं मतलब कोई ये नहीं बोल रहा हूँ कि मेरे से मिलने के लिए प्रे करने की ज़रूरत है, मेरे से मिलने की भी ज़रूरत नहीं। आप तो बस वीडियो देखें और उसमें जो मैं कहना चाह रहा हूँ, समझाना चाह रहा हूँ, वो आप समझ जाएँ। मैं आज हूँ कल नहीं हूँ, लेकिन आप सब लोग सीखें और इस ज्ञान को आगे बढ़ाएं। यही मेरी ख्वाहिश है और इसी वजह से मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, ईमानदारी से मेहनत कर रहा हूँ, दिल से मेहनत कर रहा हूँ। आप सभी लोगों का भी यदि एप्रिसिएशन मिलता रहेगा मुझे तो मैं ऐसे करता रहूँगा, और यदि नहीं मिलेगा तो हो सकता है मैं ना भी कर पाऊँ।
Sir, one final thing, I want to salute your son because he worked for the forces. Yeah, right, sir?
Thank you Ji.
He is working for the forces, right, sir? Air Force, he is in Air Force because he is an army.
हाँ हाँ,
He is serving us. I want to salute him with my heart because actually I always respect the defense forces and the people who work for them.
thank you, thank you
Because of them, we are today like this.
yeah.
It is a special salute from my side. You can convey this message to your sons. Thank you, sir.
आज के लिए बस इतना ही। बहुत ही जल्द फिर मिलते हैं एक नए रोचक, अद्भुत और ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, आपके अपनों के लिए, हमारे लिए, देश के लिए और दुनिया के लिए। और हाँ, मुस्कुराते रहिएगा क्योंकि आप कैमरे की नज़र में हैं। जय हिंद, जय भारत। Thank you so much, आपने इस वीडियो को पूरा अंत तक देखा और अपना प्यार दिया लाइक, शेयर और कमेंट के द्वारा। आगे भी अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिएगा। बहुत ही जल्द मिलते हैं बेंगलुरु कॉइन एग्जीबिशन के अगले एपिसोड में।